जय श्री गणेश जी, हर हर महादेव। मैं हूँ astro sandhya saxena, Acharya Sandhya Saxena. आप सभी के लिए आप फिर से सुबह सुबह गुड मॉर्निंग के साथ एक मैसेज लेके आई हूँ। आप जानते हैं कि अमावस्या आ रही है और ये पितृ अमावस्या है जो आपकी सत्रह तारीख को पड़ेगी। तो सत्रह तारीख के लिए कुछ खास सोचा आपको कुछ बताऊँ और साथ में आपको आकर्षण शक्ति को बढ़ाने का कोई अच्छा सा मैसेज भी देने का मूड था मेरा आज। तो आज मैं इसी पर्पज़ से आपके लिए लेके आई हूँ कि आपकी आकर्षण शक्ति को कैसे बढ़ाया जाए और आपको एक और उपाय दिया जाए, यानी कि आज के वीडियो में दो उपाय हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं पितृ की। तो आप जानते हैं कि हमारे ज़िंदगी में देवी देवता भगवान तो होते ही हैं, लेकिन उसके साथ साथ दो लोग और भी होते हैं जो हमारी लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। पहले नंबर पे आते हैं हमारे पितृ और दूसरे नंबर पे आते हैं कुल देवता। कुल देवताओं का श्राप जब लगता है तो लोग बदनसीब हो जाते हैं। कुल देवता वो होते हैं जिनको आपके पीढ़ी दर पीढ़ी जो है आपके परिवार मानता है, लेकिन पितृ देवता वो होते हैं जो आपके संसार में मरे हुए लोग होते हैं, जो चले गए होते हैं। मेरे पास कल एक लड़की का फ़ोन आया था और उसने उस मुझे बोला कि वो लोग बहुत अभागे हो गए हैं, उनके घर में कुछ हो नहीं रहा है, भाई का ऐसा हो गया, बहन का ऐसा हो गया, उसका तलाक हो गया, वो जा नहीं पा रही, ये वो सो। मैं सुनती रही सुनती रही। तो मैंने उसको बोला एक ही बात, मैंने कहा एक बात बताओ, तुम्हारे घर में असमय मौत किसकी हुई? तो उसने बोला किसी की भी नहीं हुई। मैं कहा ना, सोचो और बताओ। तब उसने मुझे बताया कि उसकी जो दादी थी, मतलब उसकी जो दादी हैं, उनकी जो मृत्यु हुई है ये वो एक रोड एक्सीडेंट में हुई थी। <clears throat> जबकि जो उनके पिताजी हैं वो सर्वाइकल कैंसर से मरे थे, दादाजी मतलब। और दोनों ही असमय मौत के गए थे, क्योंकि दादी फोर्टी फाइव ईयर्स में गई थी और दादा फोर्टी सिक्स में चले गए थे कैंसर से। तो मैंने उसको बोला कि हुई ना ये अस्वाभाविक मृत्यु? तो उन्होंने कहा कि ये तो हमने ध्यान ही नहीं दिया। मैंने कहा इसीलिए आप लोग परेशान हैं। तो पितृ देवता का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस होती है हमारी लाइफ में। पितृ नाराज़ हैं तो आपकी ज़िंदगी में कुछ भी अच्छा हो ही नहीं सकता है। आप इस चीज़ को याद रखिएगा। तो आज मैं आपको पितरों को मनाने के लिए, पितृ को खुश करने के लिए एक उपाय और एक प्रयोग बताने आई हूँ। तो क्या करना है आपको, यदि आपके भी पितृ नाराज़ हैं और आपसे खुश नहीं हैं तो आपको सिर्फ इतना करना है, जिस दिन पितृ अमावस होगी उस दिन आपके घर में जितने सदस्य हैं, जैसे चार हैं, पाँच हैं, छः हैं, उतने व्यक्तियों के ना हाथ से एक एक मुट्ठी आटा, एक एक मुट्ठी उड़द की दाल और नमक का एक एक पैकेट, नमक का एक एक पैकेट बोला है मैंने। अगर आप नमक का एक एक पैकेट अफोर्ड नहीं कर सकते, वैसे तो बीस रुपये का ही आता है, <clears throat> तो आप थोड़ा थोड़ा नमक जो है सबके नाम से खड़ा नमक ले लीजिएगा, चाहे वैसा, लेकिन नमक तो नमक ही होता है। वो सब अगर दरिद्र को देने के हिसाब से चाहिए तो फिर आप एक नमक की थैली फाड़ लीजिएगा, उसमें से थोड़ा थोड़ा एक एक दो दो मिट्टी नमक, ये सब अलग अलग थैलियों में डाल के हर व्यक्ति के नाम से, और उसका हाथ लगवाकर पितृ गायत्री स्त्रोत को पढ़ते हुए दान कर दीजिएगा किसी व्यक्ति को जो मांगने वाले हों, या कोई पंडित को अगर कोई लेता है तो दे देना। इससे क्या होगा कि आपके जीवन काल में जो भी दरिद्रता है, जो भी पितृ नाराज़ हैं, उनकी अनियमित शांति हो जाएगी। अब हम आते हैं आकर्षण की बात, क्योंकि कहा था कि दो बार दो चीज़ें बताऊंगी। तो आकर्षण का ये उपाय है कि यदि छोटी इलायची जो होती है ना, जो आप हरी इलायची होती है, उसको मुंह में खाना शुरू करते हैं तो ये नेचुरल रूप से आपका आकर्षण शक्ति को भी बढ़ाती है और आप में साथ साथ में आपके मनोबल को भी बढ़ाती है और आपके लाइफ को बूस्ट करती है। तो आकर्षण शक्ति भी बढ़ाएगी, मनोबल भी बढ़ाएगी, साहस भी बढ़ाएगी और आपके अंदर ऐसा तेज पैदा करती है कि आसपास के लोग आपको लाइक करने लगते हैं। तो अगर आप भी चाहते हैं तो हरी इलायची खाइए और उसके फ़ायदा लीजिए। तो उम्मीद है कि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। और मैंने आपको बता ही दिया था कि maalaxmijyotishadhyatmiksansthan और द शिव शक्ति तंत्र मंत्र जो मेरा चैनल है दूसरा, और तीसरा है mysterious यूनिवर्स by astro sandhya saxena। तीनों पे ही सुबह सुबह और दोपहर में और शाम को मैं नई नई वीडियोस डालती हूँ, तो आप उसको चेकआउट कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। आपका दिन शुभ हो, मंगल हो। हर हर महादेव, घर घर महादेव। जय श्री गणेश जी।